तो हम लोग चर्चा कर रहे थे कि जिनको हम साधारणतः पार्टिकल्स के रूप में जानते आए हैं, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स या फिर बड़े पार्टिकल्स, अल्फ़ा पार्टिकल्स या एटम्स या आयंस, जिनको हम सामान्य रूप से पार्टिकल्स के रूप में जानते आए हैं, उनका जब वेव स्वरूप सामने आता है तो उस वेव का क्या इक्वेशन होना चाहिए, इसकी हम लोग चर्चा कर रहे थे। और हम श्रोडिंगर ने उस वेव इक्वेशन को डेवलप किया था या लेकर के आए थे सामने, तो उन तक पहुँचने की हम कोशिश कर रहे थे। और इस क्रम में हमने सबसे पहले तो एक सिंप्लीफिकेशन किया कि थ्री डायमेंशनल वर्ल्ड की जगह हमने वन डायमेंशनल वर्ल्ड माना, ताकि सारी चीज़ें केवल एक ही कोऑर्डिनेट में हम डिस्कस कर रहे थे। तो एक फ्री पार्टिकल की कल्पना हमने की, यानी कि जिस पर कोई फोर्स नहीं लग रहा, बाहर से किसी चीज़ से इंटरेक्शन नहीं है, कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं है, वो अगर पार्टिकल चल रहा है किसी खास मोमेंटम के साथ में, तो उसकी एनर्जी होगी जो काइनेटिक एनर्जी होगी, और वो काइनेटिक एनर्जी हमने हाफ एम वी स्क्वायर कही, जिसको आप लीनियर मोमेंटम के टर्म्स में भी लिख सकते हैं, P square by two M लिख सकते हैं। और उसका वेव इक्वेशन हमने माना कि ऐसा है, ए ई पे पावर, ये एक्सपोनेंशियल वाला ई है, आई जो कि square root of minus one है, के एक्स माइनस ओमेगा टी। तो वेव के रूप में जब आएगा तो हमने इस प्रकार का लेके शुरुआत की, ये गेस कह सकते हैं आप, इस फॉर्म में हमने लेके शुरुआत करेंगे। तो ये वेव फंक्शन है। अब ये प्रश्न बहुत बड़ा प्रश्न है कि ये है क्या चीज़, ये साई है कौन सी क्वांटिटी है। जैसे हम वेव की बात करते हैं तो फिर कहते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड है, या फिर साउंड वेव की बात करते हैं तो प्रेशर की बात करते हैं वहाँ पे, या वाटर वेव की बात करते हैं, स्ट्रिंग की बात करते हैं। तो ये कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है, इसका वैल्यू जो हम नाप रहे हैं वो क्या है, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है जिसकी हम लोग चर्चा अभी बिल्कुल नहीं करने जा रहे हैं। जो कुछ भी है, लेकिन अगर वेव है तो कुछ ना कुछ वेव टाइप होना चाहिए, इसलिए ये इक्वेशन लेकर के हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ से हम एक डिफरेंशियल इक्वेशन बनाने की कोशिश करेंगे ताकि ये जो स्पेसिफिक फॉर्म हमने एश्यूम किया है इससे हमें मुक्ति मिले, और जो उनके कुछ दूसरे प्रकार के भी अगर इक्वेशंस होंगे वेव के ये वाले, तो वो भी उस डिफरेंशियल इक्वेशन में से निकल करके आएगा। जैसे हम लोगों ने यहाँ देखा कि यहाँ पे एक आर्बिट्रेरी कोई भी फंक्शन है एक्स माइनस वी टी का, वेव ऐसे लिखी जा सकती है, ट्रैवलिंग वेव, we जहाँ की फिक्स्ड है, कांस्टेंट है। तो वहाँ से हमने ये लेकर के हम चले और हमने डिफरेंशियल इक्वेशन जब बनाया है, ये डिफरेंशियल इक्वेशन बनाया, तो यहाँ ये सिर्फ इसके लिए सही नहीं है, ये कोई भी किसी भी प्रकार का फंक्शन हो, साइन हो, कोसाइन हो, कुछ भी हो, वो ऐसा ही होगा। आप साइन लेकर के चलते, यहाँ साइन लेकर के चलते, कॉस लेकर के चलते, ई टू दी पावर लेकर के चलते, यही इक्वेशन मिलने वाला था। तो इसलिए जो डिफरेंशियल इक्वेशंस होते हैं वो ज़्यादा जनरल होते हैं, इसलिए हम लोग उसकी चर्चा करेंगे। तो यहाँ से अगर हम उस डिफरेंशियल इक्वेशन को बनाने की कोशिश करें तो सबसे पहले सबसे पहले हम इस इक्वेशन को दोबारा लिखेंगे और इस बार इसका उपयोग करेंगे। P बराबर h cross के और E बराबर h cross omega, इसका उपयोग करेंगे हम। तो साई बराबर A e to the power I और अब है के एक्स और के को हम लिखेंगे P बटा एच क्रॉस, अर्थात यह है P बटा एच क्रॉस एक्स और माइनस ओमेगा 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 की जगह हम लिखेंगे capital E by H cross, तो यानी यहाँ पे capital E by H cross T ऐसा। ये हमारे जिस समय वो पार्टिकल की तरह बिहेव कर रहा है उस समय के पैरामीटर्स हैं लीनियर मोमेंटम और एनर्जी, और ये फॉर्म जो है जो वेव का फॉर्म है। तो यहाँ से हम लोग शुरुआत करेंगे। ये है ए ई पे power I by H cross P X minus E T. अब इसको डिफरेंशिएशन शुरू करते हैं। एक्स की अपेक्षा पहले डिफरेंशिएट करें, क्या बना? Delta psi delta x is equal to, x की अपेक्षा डिफरेंशिएट करें, ये कांस्टेंट ए अपनी जगह पे, e to the power something है, तो जैसा e to the power x का डिफरेंशिएशन x की अपेक्षा e to the power x ही होता है, वैसे ही इसका डिफरेंशिएशन, इसका ये जो आर्ग्यूमेंट है इसकी अपेक्षा पहले करेंगे, तो e पे power i by h cross P x minus E T. और अब इसका ये जिसकी अपेक्षा हमने ये डिफरेंशिएशन किया था उसका डिफरेंशिएशन x की अपेक्षा t को कांस्टेंट मानते हुए, ये ऐसा जो टेढ़ा वाला हम लोग लिखते हैं d d psi d x नहीं लिख के ये डेल्टा साई डेल्टा एक्स लिखते हैं, वो तो इसीलिए लिखते हैं ये बताने के लिए कि हम x में डिफरेंशिएट कर रहे हैं और x के अलावा जो उसमें वेरिएबल्स हैं उसको इस डिफरेंशिएशन के समय हम लोग कांस्टेंट मान के चलेंगे। तो यहाँ पे x में डिफरेंशिएट करेंगे, t को कांस्टेंट मानेंगे, तो इतने को जब डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा? I बटा एच क्रॉस पी, आई बटा एच क्रॉस पी ये आएगा। x की अपेक्षा इसको डिफरेंशिएट, ये तो कांस्टेंट है, इसका तो जीरो हो जाएगा, ये इतना। और ये जो है a to the power e, ये, ये क्या है? ये हमारा साई खुद ही है, तो ये भी ध्यान हम दे सकते हैं, चाहे तो हम इसको लिख सकते हैं ये i by h cross P ये वाला लिखा, और इस पूरे की जगह हम साई लिख सकते हैं। यहाँ से ज़रा पी साई लिखने की कोशिश कीजिए, पी साई क्या लिख सकते हैं हम? देखो हम यहाँ पे लिखते हैं, बाद में इसकी चर्चा करेंगे। पी साई बराबर, पी साई बराबर, इसको आप इधर ले जाएं तो आई ये नीचे डिनोमिनेटर में और ये न्यूमरेटर में h cross by I, h cross by I यानी माइनस आई एच क्रॉस ये, और delta psi delta x, delta psi delta x.
हम इसकी चर्चा करेंगे, इसको हमने जस्ट रख लिया है यहाँ पे, और इस इक्वेशन से फिर से शुरू होते हैं, इस इक्वेशन से। एक बार और डिफरेंशिएट कीजिए एक्स में, क्या मिलेगा? Delta two psi delta x square. एक बार और इसको डिफरेंशिएट कीजिए, ए अपनी जगह पे, आई बाई एच क्रॉस पी अपनी जगह पे, और फिर अब यही बच गया, इसी को एक्स की अपेक्षा डिफरेंशिएट करना है, तो फिर से वही आने वाला है, I by H cross P आने वाला है, और e to the power I by H cross P x minus E T आने वाला है, ऐसा। यहाँ से आगे बढ़िए, इसको पहले थोड़ा हल कर लें। बराबर ये ए है, ये पी का स्क्वायर है, ये बटा एच क्रॉस का स्क्वायर है, और आई इंटू आई बराबर माइनस है, यहाँ पे एक माइनस हो गया, और फिर ये पूरा ई पे power I by H cross, और फिर P x minus omega T ऐसा है, आ, P x minus E T ऐसा है। ए इंटू ये ए और इंटू ये, ये साई है, तो इसको आप लिख सकते हैं minus P square by H cross square, और फिर यहाँ से जो बच गया वो साई है, तो ये ऐसा। तो जरा पी स्क्वायर साई लिखिए, P square psi, P square psi is equal to, ये उस तरह ले चलिए, माइनस एच क्रॉस स्क्वायर ऊपर, और फिर यहाँ पे ये delta two psi delta x square ऐसा। इसको भी हम वहाँ बगल में लिख लेते हैं, हमें बाद में इसकी चर्चा और करेंगे। P square psi is equal to, P square psi is equal to minus H cross square, so minus H cross square और delta two psi delta x square, ये बन गया ऐसा। और अब इसको आप जरा टाइम में डिफरेंशिएशन करना शुरू कीजिए। अब टाइम में डिफरेंशिएशन करने से क्या आ रहा है वो देखें, थोड़ी जगह बना लें इस तरफ। तो टाइम में डिफरेंशिएट कीजिए, वो आप फंक्शन वहाँ देख रहे हैं, साई बराबर capital A e to the power I by H cross P x minus E T. इसको अगर आप समय के साथ डिफरेंशिएट करें, डेल्टा साई डेल्टा टी लिखें, तो ए ई पे power I by H cross P x minus E T, यहाँ तक तो पहला डिफरेंशिएशन हो गया इसकी अपेक्षा। अब इसको डिफरेंशिएट करेंगे टाइम की अपेक्षा, तो क्या मिलेगा मुझे, minus और ये आई बाई एच क्रॉस और ये ई, ये इतना ये बाहर आएगा माइनस और आई बाई एच क्रॉस और ये टाइम के साथ में हमने डिफरेंशिएट किया, डेल्टा साई डेल्टा टी किया। अब यहाँ से इसको आप साई लिख ही सकते हैं, तो ये हो गया minus I by H cross E into psi, ऐसा हो गया ये। और ई साई को अलग से लिखिए, ई साई बराबर क्या, इस पूरे को हम दूसरी तरफ ले जाएँ तो ई साई बराबर है, ये उस तरफ को जाएगा तो minus H cross by I लिख सकते हैं आप उधर जा करके, और डेल्टा साई डेल्टा टी, और इसको आप लिख सकते हैं I H cross, क्योंकि वन बाई आई है और यहाँ पे माइनस है, इसको आप आई लिख सकते हैं। पता है आपको आई का स्क्वायर माइनस वन होता है, तो ये माइनस वन जो है वो आई का स्क्वायर है और यहाँ आई है, तो आप सीधा आई लिख सकते हैं, और ये डेल्टा साई डेल्टा टी, ये है ई साई। और फ्री पार्टिकल है, तो फ्री पार्टिकल की जो टोटल एनर्जी है वो उसकी काइनेटिक एनर्जी है, क्योंकि उसको इंटरैक्शन नहीं करने दे रहे हम किसी से, तो उसके ऊपर कोई फोर्स पोटेंशियल एनर्जी नहीं है। तो इसलिए उस फ्री पार्टिकल के लिए हम लिख सकते हैं, फ्री पार्टिकल चूँकि हमने मान करके चला है, तो फ्री पार्टिकल के लिए हम लिख सकते हैं ई बराबर P square by two M. ये नॉन रिलेटिविस्टिक रिलेशंस में हम काम कर रहे हैं, स्मॉल, अ, टोटल एनर्जी कम है मान करके चल सकते हैं हम। तो P square by two M ये काइनेटिक एनर्जी है और यही इसकी टोटल एनर्जी है। और इसमें आप दोनों तरफ साई साई लिख दीजिए, E psi is equal to P square by two M psi. और पी स्क्वायर साई को फिर वहाँ से उठा लाइए, वो पी स्क्वायर साई आप देखिए हमने पहले ही निकाल के रखा हुआ है, पी स्क्वायर साई बराबर minus H cross square del two psi del x square. तो वो आप इसकी जगह पे लिख दीजिए और नीचे एक टू एम भी लगा दीजिए, तो ये पार्ट बनता है इधर वाला minus H cross square by two M और delta two psi delta two psi delta x square. ये राइट साइड लिखा है हमने, पी स्क्वायर साई को टू एम से और भाग लगा दिया है, पी स्क्वायर साई हम वहाँ से उठा करके ला रहे हैं और टू एम से भाग लगा दे रहे हैं, बराबर क्या ई साई। ई साई हमारे पास यहाँ ऑलरेडी है, तो ये है I H cross del psi del T.
हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन मिल गया है, हमें एक डिफरेंशियल इक्वेशन मिल गया है जिसमें कोई P नहीं है, जिसमें कोई E नहीं है, और ये डिफरेंशियल फॉर्म जो हमारा स्टार्टिंग एक्सपोनेंशियल मैंने फॉर्म लिया था उसका मोहताज भी नहीं है। और करते हैं इसकी बात, उसके पहले अगर ये पार्टिकल फ्री न हो और उस पर किसी दूसरे के कारण से कोई इंटरैक्शंस हैं, कुछ फोर्सेस हैं, कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं, ताकि हम एक पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन कर सकते हैं। जैसे अगर सिंपल पेंडुलम हम लोग चर्चा करते हैं तो वैसी हालत में उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो एक जो एंगल है थीटा उसके स्क्वायर के proportional half m omega square theta square या इस प्रकार की कुछ चीज़ें हम करते हैं, एक्स स्क्वायर इस प्रकार की चीज़ें करते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर चार्ज पार्टिकल हो तो उसके कारण से उसकी पोटेंशियल एनर्जी एक्स के फंक्शन के रूप में बदलती है। ग्रेविटेशनल फील्ड है उसमें हम लोग अगर बहुत ऊंची दूरियां ना करें और अर्थ के आसपास रहें तो माइनस एम जी एच ऐसा हम पोटेंशियल एनर्जी लिखते हैं, जबकि कहीं हम ज़ीरो करें और एच हम नीचे जाएं। तो ऐसा अगर कोई इंटरेक्शन है तो हमारा ये इक्वेशन थोड़ा मॉडिफाई हो जाएगा, वो बनेगा E बराबर काइनेटिक एनर्जी और प्लस पोटेंशियल एनर्जी। याद रखिए हम लोग अपनी गणितीय सुविधाओं के लिए थ्री डायमेंशनल स्पेस में नहीं जा कर के अपनी दुनिया को एक ही डायमेंशन में सीमित किए हुए हैं, इसलिए हम ये एक्स लिख रहे हैं। यहाँ भी हम एक्स के साथ में सारा काम कर रहे हैं, वाई जेड हम नहीं लेकर के आ रहे हैं, हम पूरा का पूरा काम वन डायमेंशन में कर रहे हैं। ये हमारी अपनी लिमिटेशंस हमने खुद बना करके रखी हुई है। अगर आप इसको ले जाएंगे थ्री डायमेंशंस में तो चीज़ें थोड़ी सी थोड़ी सी बदलेंगी, लेकिन बेसिक फिजिक्स जो है उसको हम ठीक प्रकार से आत्मसात कर सकें, उसको हम ठीक प्रकार से हृदयंगम कर सकें, ठीक प्रकार से उसको हम अपने मस्तिष्क के अंदर में बिठा सकें, इसके लिए हम ये सिंप्लीफिकेशन कर रहे हैं। इसको हमेशा हम बीच-बीच में आपको याद दिलाते रहेंगे। और इसमें अगर आपने साई लगा दिया, इसमें सभी जगह अगर आपने साई लगा दिया, E psi is equal to P square by two m psi और plus plus V x into psi, ऐसा अगर कर दिया और उसी प्रकार से इक्वेशंस बनाए तो आप देखो पी स्क्वायर साई के लिए और ई साई के लिए तो यहाँ ऑलरेडी है, इसके साथ में एक we x साई और जुड़ने वाला है। तो क्या इक्वेशन बनेगा, minus h cross square by two m del two psi del x square plus, ये तो हो गया इसका part, plus V x into psi बराबर I h cross del psi del t, ये इक्वेशन बना।
यही वो इक्वेशन है जिसकी हम तलाश कर रहे थे। ये सारा, सारी मशक्क़त जो की गई है वो इसी इक्वेशन तक पहुँचने के लिए की गई है। इसी को कहते हैं हम Schrodinger equation, Schrodinger's wave equation. इसी को कहा जाता है Schrodinger, S C H R O के ऊपर दो बिंदु। ये जर्मन का शब्द है और ये अलग से अल्फ़ाबेट जर्मन में होता है इस प्रकार के बिंदुओं वाला। तो श्रोडिंगर वेव इक्वेशन क्या बताता है? ये बताता है, इसको अगर आप सॉल्व करेंगे दिए हुए कंडीशंस जो आपके हैं, कोई खास पर्टिकुलर सिचुएशन आपको दी गई है किसी खास पार्टिकल के लिए, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो उस पार्टिकल का वेव फंक्शन समय के साथ कैसे बदलेगा वो यहाँ से निकल करके आएगा। Del, del psi del T है ये, इसको सॉल्व करेंगे तो psi as a function of T कैसे बदल रहा है, एक्स का और टी का फंक्शन है, तो एक खास समय पे अगर वो फंक्शन मुझे पता है तो आगे के समय पे वो फंक्शन कैसे बदल रहा है, बदलेगा, उसका, उसका पता हमें इस इक्वेशन से मिलता है। अब बड़ा सवाल अभी भी है, बड़ा सवाल अभी भी है कि हम निकाल क्या रहे, इससे हमें वो वेव फंक्शन निकलेगा समय के साथ। इस मैथमेटिकल इक्वेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो ठीक है, एक समय पे मुझे वेव फंक्शन कहीं से किसी प्रकार से पता है, तो समय बीतने के साथ उस वेव फंक्शन का क्या-क्या बदलाव उसमें आने वाले हैं वो मैं यहाँ से निकाल लूँगा। लेकिन ये मैं क्या निकाल रहा हूँ, ये कौन सी क्वांटिटी निकाल रहा हूँ, वो सवाल अभी भी वैसा ही मौजूद है और हम उसकी चर्चा इस लेक्चर में तो करने वाले हैं ही नहीं। उसकी बहुत लंबी लंबी चर्चाएँ होने वाली हैं आगे के लेक्चर्स में। लेकिन अभी मटेरियल है, पार्टिकल है, पार्टिकल समय समय पर कुछ कुछ परिस्थितियों के अंदर में अपना वेव कैरेक्टर शो करते हैं, उनका डिफ्रैक्शन होता है, उनके इंटरफेरेंसेस होते हैं, कहीं ना कहीं पर उनमें कोई वेव नाम की चीज़ घुसी हुई है, और जब वेव है तो कोई ना कोई फंक्शन भी होना ही होना है जो कि स्पेस का और टाइम का फंक्शन हो उस पर डिपेंड करे। तो वो जो वेव फंक्शन होना ही होना है उसको लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं कि उसका टाइम इवोल्यूशन कैसे होगा, वो इस Schrodinger's Equation से हमें पता चलता है।
तो इसके पहले कि वो वेव फ़ंक्शन है क्या चीज़ और क्या चीज़ है वो तो हम आपको कभी नहीं बता पाएँगे, लेकिन अगर वो वेव फ़ंक्शन मेरे पास उपलब्ध है किसी खास समय पे, वो फ़ंक्शन है, एक्स का फ़ंक्शन है वो, वो फ़ंक्शन अगर मेरे पास उपलब्ध है किसी समय पे, किसी पार्टिकल के लिए, किसी सिस्टम के लिए, तो हम उस सिस्टम की कौन-कौन सी जानकारियाँ निकाल सकते हैं उस वेव फ़ंक्शन से। वो वेव फ़ंक्शन पार्टिकल के मेजरेबल पैरामीटर्स के साथ में कैसे कनेक्टेड है, उस पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम, उस पार्टिकल का पोजीशन, उस पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी, उस पार्टिकल की टोटल एनर्जी, जो कुछ भी है। जब हम थ्री डिमेंशन में जाएँगे तो एंगुलर मोमेंटम की बातें भी होंगी, एंगुलर पोजीशंस की भी बातें होंगी, जो कुछ भी उस पार्टिकल के बारे में हम जान सकते हैं या हमें जानना संभव है, उनका जो मेजरेबल क्वांटिटीज हैं, ऑब्जर्वेबल क्वांटिटीज हैं, और इस वेव फ़ंक्शन का बहुत गहरा रिश्ता है। और हम ढेर सारी बातचीत करने वाले हैं कि अगर हमें वेव फ़ंक्शन पता हो तो हम क्या-क्या जान सकते हैं पार्टिकल के उस परिस्थिति में, उस समय पे, उस क्षण पे, और क्या-क्या नहीं जान सकते हैं। ये सारी बातें हम करेंगे, लेकिन उसके पहले हम एक और बहुत रोचक चीज़ें आपके साथ बात करना चाहते हैं। और उसके लिए आप देखो, आपने लास्ट कॉलम में, बोर्ड के लास्ट कॉलम में हमने दो इक्वेशंस लिख दिए थे पहले। पी साई बराबर minus I H cross del psi del x, और पी स्क्वायर साई तो हमने इस्तेमाल अभी किया ही है, तो हम जरा उसकी फिर से दोबारा चर्चा करते हैं। तो उस इक्वेशन को देखिए जरा, P psi equal to minus I H cross del del x psi. थोड़ी देर के लिए बिना किसी जस्टिफिकेशन के आप ये दोनों तरफ के साई उड़ा दीजिए, तो क्या बना? बना P बराबर minus I H cross del del x. यहाँ से साई हटा दिया, यहाँ से भी दोनों तरफ से साई हटा दिया, भाग नहीं लगा दिया, काट नहीं दिया। ऐसा नहीं कि इस साई से ये साई कट गया, क्योंकि वो कट गया का तो मतलब होता है भाग लगाना, तो यहाँ तो भाग लगा सकते हैं, यहाँ तो मल्टीप्लिकेशन है, लेकिन यहाँ तो भाग नहीं लगा सकते हैं। अगर ये साई का मतलब मान लो साइन एक्स होता तो फिर ऐसा तो नहीं है कि हम साइन एक्स से भाग लगा के और इसको बचा लेते, क्योंकि ये तो कॉस एक्स बनने वाला है।
तो वैसा कुछ नहीं कर सकते हम, लेकिन फिर भी अगर हम साई साई हटा दें तो हमें ये इक्वेशन मिलता है। अब ये है लीनियर मोमेंटम, इसका कुछ वैल्यू होगा, किलोग्राम मीटर पर सेकेंड, जो कुछ भी उस यूनिट में उसका वैल्यू होगा। और इसका तो कोई वैल्यू नहीं है, इसका तो कोई यूनिट नहीं है और वैल्यू नहीं है इसकी, इसका मान नहीं बता सकते हम। ये तो कोई सामने फंक्शन आए तब कुछ करे, तो इसको हम लोग कहते हैं ऑपरेटर। ये ऑपरेटर है, ये ऑपरेट करता है। किस पर ऑपरेट करता है? तो इसके आगे जो फंक्शन लगा होता है उस पर ऑपरेट करता है और एक नया फंक्शन देता है। साइन एक्स का कॉस एक्स बनाता है, एक्स स्क्वायर का टू एक्स बनाता है। हाँ, e to the power x का e to the power x छोड़ देता है, वो भी है, लेकिन इसको एक फंक्शन पे ऑपरेट होकर के कोई और फंक्शन देना है, ये इसका काम है। ये है ऑपरेटर और ये है एक physically measurable quantity, linear momentum of the particle at that instant. तो इसलिए ये बराबरी का चिन्ह लगाना तो थोड़ा अच्छा नहीं है, तो हम एक यहाँ तो बराबरी का चिन्ह हटा देते हैं और एक दूसरा चिन्ह इसके लिए बना लेते हैं कैपिटल पी, और अब बराबरी का चिन्ह लगा देते हैं हम minus I H cross del del x. और ये भी अब एक ऑपरेटर है, ये लीनियर मोमेंटम का ऑपरेटर है, operator corresponding to linear momentum. ये लीनियर मोमेंटम का ये हमने ऑपरेटर बना लिया। यानी क्वांटम मैकेनिक्स में जो हमारी ऑब्जर्वेबल क्वांटिटीज हैं उन क्वांटिटीज के करस्पॉन्डिंग एक एक ऑपरेटर भी है। लीनियर मोमेंटम है तो उसके करस्पॉन्डिंग एक ऑपरेटर है, ये minus I H cross del del x, और उसके लिए हम ये कैपिटल पी संकेत इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी प्रकार से काइनेटिक एनर्जी देखिए, जो पी स्क्वायर साई है वहां लिखा हुआ पी स्क्वायर साई, ये बराबर है minus h cross square del two psi del x square, और टू एम से भाग लगा दीजिए और दोनों तरफ से उड़ा दीजिए साई को, और P square by two M की जगह काइनेटिक एनर्जी लिख लीजिए, ये है काइनेटिक एनर्जी।
और अब बच गया क्या, साई उड़ा चुका हूं मैं, इधर केवल ये काइनेटिक एनर्जी बची है, तो अब बच गया इधर minus h cross square by two m और del two del x square, del two del x square बच गया। अब ये काइनेटिक एनर्जी का ऑपरेटर हो गया, ये काइनेटिक एनर्जी के करस्पॉन्डिंग ये ऑपरेटर हो गया। इसी प्रकार से हर एक ऑब्जर्वेबल के लिए आपके पास एक ऑपरेटर होता है। पोटेंशियल एनर्जी, तो पोटेंशियल एनर्जी का क्या ऑपरेटर है? तो पोटेंशियल एनर्जी का आपने उसमें इक्वेशन में देखा P square by two m psi plus V x into psi, ये बराबर था I h cross del del T psi, ऐसा था ये। तो जैसे ये काइनेटिक एनर्जी है, इसके लिए हमारा ऑपरेटर था minus h cross square by two m del two del x square, इसको लगना था साई के ऊपर। ये है काइनेटिक एनर्जी का ऑपरेटर जो साई पे ऑपरेट कर रहा है। लेकिन साथ में अगर आप उसी क्रम में इसको भी सोचिए, इसको भी सोचिए, तो ये क्या कर रहा है, ये पोटेंशियल एनर्जी का ऑपरेटर भी कह सकते हो आप इसको। ये मल्टीप्लाई कर रहा है साई को, ये डिफरेंशिएट कर रहा है साई को, ये साई को डिफरेंशिएट कर रहा है दो दफा, ये मल्टीप्लाई कर रहा है। मल्टीप्लिकेशन भी ऑपरेटर है। आप एक फंक्शन लो और किसी दूसरे फंक्शन से मल्टीप्लाई कर दो तो आपको कोई तीसरा ही फंक्शन मिल सकता है। तो ये मल्टीप्लिकेशन भी ऑपरेटर है और पोटेंशियल एनर्जी के करस्पॉन्डिंग जो ऑपरेटर है वो ये है मल्टीप्लिकेशन बाय we x. तो अगर पोटेंशियल एनर्जी का अगर आप लिखेंगे पोटेंशियल एनर्जी, इसके लिए जो ऑपरेटर लिखेंगे ऑपरेटर, तो वो हो जाएगा multiplication by, by V x. Classical mechanics में we x का जो भी एक्सप्रेशन होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर जो भी एक्सप्रेशन है, उससे सीधा गुणा कर देना है। ये जो ऑपरेशन है, ये ऑपरेशन पोटेंशियल एनर्जी के लिए करस्पॉन्डिंग ऑपरेटर है। पोजीशन, पोजीशन के लिए भी ऑपरेटर है और वो भी मल्टीप्लिकेशन टाइप का ही है। उसका जो ऑपरेटर है वो है मल्टीप्लिकेशन बाय एक्स, सीधा एक्स से गुणा कर दो, यही ऑपरेटर है पोजीशन के लिए।
तो दो तरह के ऑपरेटर्स हमें अभी यहाँ मिले हैं। कुछ हैं जो कि गुना करने वाले हैं, वो सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देते हैं, वही ऑपरेशन है। और कुछ हैं जो डिफरेंशिएशन वाले हैं, एक बार डिफरेंशिएट किया या दो बार डिफरेंशिएट किया, तो वो दो प्रकार के ऑपरेटर्स हैं। तो ये हम लोग आज यहाँ से सीख करके जाएंगे। एक तो कि हमने एक इक्वेशन बनाया जिसको हम श्रोडिंगर्स वेव इक्वेशन कहते हैं, डिफरेंशियल इक्वेशन है। एक तरफ डेल साई डेल टी है, दूसरी तरफ सेकंड डिफरेंशिएशन है और पोटेंशियल एनर्जी है तो उसका भी एक अलग टर्म है। और ये डिफरेंशियल इक्वेशन उस पार्टिकल के वेव फंक्शन का टाइम इवोल्यूशन बताता है। हमने उसको प्राप्त करने के लिए ज़रूर एक खास एक्सपोनेंशियल और ये सब किया था, लेकिन डिफरेंशियल इक्वेशन हो गया। अब वो ज़रूरी नहीं है कि वो e to the power minus i y h cross और वो सब हो और पी एक्स और ई टी हो, किसी भी प्रकार का वेव फंक्शन होगा इसी डिफरेंशियल इक्वेशन से वो गाइडेड होगा। और दूसरी चीज़ ऑपरेटर्स के बारे में जो अभी हम लोगों ने इतनी सारी बातें की, अब आगे के लेक्चर्स में हम ये Schrodinger's Equation वगैरह को पीछे छोड़ेंगे और वेव फंक्शन और मेजरेबल क्वांटिटीज और ऑपरेटर्स, इनका आपस में जो रिश्ता है बहुत प्यारा रिश्ता है, बहुत रोचक रिश्ता है, बहुत मज़ा आएगा। उसकी चर्चाएं हम आगे के आगे आने वाले लेक्चर्स में करेंगे।